तो ये है एक rubik's cube जो कि काफ़ी सारे लोगों को लगता है कि इसके लिए आपको काफ़ी ज़्यादा दिमाग की ज़रूरत है या मैथ्स आपका अच्छा होना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब मिथ्स हैं। एक rubik's cube काफ़ी सिंपल सा पज़ल है और इसे सॉल्व करने के लिए बस आप रेसिपी को देख सकते हैं। रेसिपी हम बनाने के लिए क्या चाहिए होता है, एक तो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं और सेकंड चीज़ इंग्रेडिएंट्स को किस तरह यूज़ करेंगे वो पता होना चाहिए। तो rubik's cube की बात करें तो इसके इंग्रेडिएंट्स के लिए आपको एक rubik's cube चाहिए, थोड़ा सा टाइम और ये वाली वीडियो। ये वाली वीडियो में आपको ऐसा मेथड सिखाने वाला हूँ, दुनिया का सबसे आसान मेथड, और ये मेथड से मैंने काफ़ी सारे लोगों को सिखाया भी हूँ, मेरे फ्रेंड्स हो गए, मम्मी हो गए, और मैं खुद भी इसी मेथड से सीखा हूँ। तो काफ़ी सिंपल सा मेथड है और मैं कोशिश करूँगा जितना कम से कम टाइम में सिखा सकूँ, जिससे कि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना, एकदम बेसिक से सिखाने वाला हूँ और वीडियो के एंड में आपको rubik's cube solve करना आ जाएगा गारंटी के साथ। तो अभी और का टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, स्वागत है आपका BLegend में। Let's get started. तो ये है हमारा rubik's cube. तो सबसे पहले rubik's cube को थोड़ा सा समझ लेते हैं, जिससे कि आगे आपको कोई भी कंफ्यूजन या दिक्कत ना आए। तो सबसे पहले कलर्स की बात करते हैं, जिससे कि आप कंफर्टेबल हो सके। तो इसके अंदर होते हैं सिक्स कलर, जो कि यार सबको ही पता है। तो सबसे पहले बात करते हैं वाइट की। तो वाइट के अपोजिट हमेशा आपको मिलता है येलो, ऑरेंज के अपोजिट हमेशा रहेगा रेड, और ग्रीन के अपोजिट हमेशा रहेगा ब्लू। और 99% आपकी कलर स्कीम सेम होने वाली है। ऐसा पॉसिबल है कि आपके कलर्स अलग हो सकते हैं, लेकिन डरने की कोई बात नहीं यार, सेम तरीके से सॉल्व हो जाएगा आपका rubik's cube, मैं आपको सिखा ही दूंगा। तो सेकंड चीज़ है पीसेस, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। तो इसके अंदर आपको तीन टाइप के पीस मिलती है। फर्स्ट है कॉर्नर। कॉर्नर में आपको तीन कलर मिलते हैं और आपको ये कॉर्नर में मिल जाएगी, जैसे कि आप देख सकते हैं तीन कलर वाली पीस। सेकंड है एच पीस, जिसमें आपको दो कलर मिलते हैं, आपको बीच में दिख सकती है, जैसे कि आप देख सकते हैं बीच बीच में आपको दो कलर वाली पीसेस मिलेगी। और तीसरी पीस सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि है सेंटर पीस। ये आपको दिख रही बीच में, नाम से ही पता चल गया होगा, सेंटर में मिलेगी। और इसमें सिर्फ और सिर्फ एक कलर होते हैं। और मैंने क्यों बोला कि सबसे इंपॉर्टेंट पीस सेंटर पीस है, क्योंकि जब आप rubik's cube को मिक्स करेंगे इस तरीके से, देख सकते हैं मैं सारी की सारी लेयर मूव कर रहा हूँ, लेकिन सेंटर पीस पे ध्यान रखना, ये नहीं मूव करेगी। मैं सारी की सारी लेयर मूव कर रहा हूँ, जो तीन कलर वाली पीस है, कॉर्नर पीस और एच पीस सब मूव कर रही है, लेकिन सेंटर पीस अपनी जगह से नहीं हिल रही है। इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब है कि जो भी कलर आपको सॉल्व करना है आपको सेंटर पीस से शुरू करना होगा, क्योंकि सेंटर पीस यार मूव ही नहीं करती है, तो इसको आप कहीं लेके नहीं जा सकते, तो इससे ही आपको शुरू करना होगा। तो अगर आपको वाइट कलर बनाना है तो आप वाइट सेंटर पीस को ढूंढना होगा, इससे शुरू करना होगा। रेड से बनाना है तो रेड सेंटर पीस से शुरू करना होगा, क्योंकि ये पीसेस यार मूव नहीं करती, बाकी सब मूव कर लेगी। तो ये हो गई बेसिक्स। तो अभी स्टार्ट करते हैं स्टेप्स की बारी। तो स्टेप्स काफ़ी आसान से है, दुनिया का सबसे आसान मेथड है यार, ट्रस्ट करना। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले बनाना है एक क्रॉस, कुछ इस तरीके से। और क्रॉस के लिए आपको क्या चाहिए होगा, एक सेंटर पीस और इसके बाजू में आपको चार पीसेस, दो कलर वाली एच पीसेस को कनेक्ट करना है। और आप देख सकते हैं ऊपर से तो ये कनेक्टेड है, नीचे से भी ये कनेक्टेड है अपनी सही कलर की सेंटर पीस से। इसका मतलब ये दोनों तरफ से इस तरह कनेक्ट होनी चाहिए अच्छे से।
तो ये आप किस तरह कर सकते हैं, इसके लिए कोई भी एल्गोरिदम या कोई भी दिमाग की ज़रूरत नहीं है, खाली कलर मैचिंग का खेल है जो कि बच्चे भी कर सकते हैं यार, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आपको बताता हूँ, सबसे पहले सबसे पहले आपको वाइट सेंटर पीस ढूंढना है। तो ये रही वाइट सेंटर पीस, मिल गई। अब इसको आपको नीचे रख देना है इस तरह, वाइट सेंटर पीस को नीचे रखना है। ऑटोमेटिकली आपको ये जो दिख रही है आपको येलो पीस ये अपना आप ऊपर आ जाएगी। तो अभी आपको क्या करना है, ऊपर यहाँ पे येलो पीस के बाजू में वाइट पीसेस लगानी है इस तरह। आप देख सकते हैं इस तरह आपको एक फ्लावर सा बनाना है। और ये किस तरह बनाना है, खुद के दिमाग से बनाना है, कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो जैसे कि आपको बताता हूँ, ये पीस आप देख सकते हैं बीच की लेयर में। और सबसे पहले rubik's cube के यार इस तरह होल्ड करना जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। इस तरह पकड़ेंगे ना तो थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाएगी और rubik's cube इधर उधर हो जाएगा। तो वाइट सेंटर पीस को नीचे रखो, rubik's cube को इस तरह पकड़ो और अभी मैं जो बता रहा हूँ वो आप अप्लाई करना साथ ही साथ, ठीक है। तो मैं सबसे पहले वाइट कलर बनाने जा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं वाइट कलर है और आप भी वाइट से शुरू करना जिससे कि कन्फ्यूजन ना हो। आप दूसरे कलर से भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से यार आप वाइट से ही शुरू करना। मैंने भी वाइट से सीखा था, बाकी जितने भी बिगनर्स हैं सब वाइट से ही सीखते हैं क्योंकि वाइट ईजी पड़ता है, ठीक है। तो अभी आपको बनाना है एक फ्लावर इस तरीके से। तो इसके लिए आपको एक एक करके दो कलर वाली पीस, जैसे कि ये हो गई दो कलर वाली पीस, इसको आपको ऊपर लेके आना है चारों ही पीसेस को। तो कैसे लेके जाएंगे, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक पीस दिख रही है, इसके अंदर है वाइट कलर, ये दो कलर वाली पीस है, उसमें से एक कलर है वाइट। तो अभी इसको आपको ऊपर लेके आना है। तो ऊपर किस तरह लेके आ सकते हैं, पहले तो आप इस लेयर को इस तरह घुमाएंगे तो ये ऊपर आ जाएगी, लेकिन आप देख सकते हैं वाइट कलर तो यार ऊपर आया ही नहीं, तो हमें वाइट कलर मेन ऊपर चाहिए। तो आप फिंगर का यूज़ कर सकते हैं इस तरह। तो ये वाइट पे रखो और इसको ऊपर लेके जाओ, तो आपको खुद से पता चल जाएगा आपको कौन सी लेयर किस तरह घुमानी है। तो इसको आपको इस तरह, ये लेयर को आपको इस तरह घुमाना है जिससे कि ये ऊपर आ जाएगी, ठीक है। तो इससे हमारी एक पीस तो हो गई कंप्लीट, बाकी की तीन लगाना है, तो बाकी की ढूंढते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये ऊपर ही है, लेकिन ये फ्लिप करना है, ठीक है। वाइट कलर नीचे आ चुका है, वाइट कलर हमें ऊपर चाहिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको पीसेस ऊपर रहे या नीचे रहे, आपको बीच की लेयर में लेके आ जाना है सबसे पहले। तो इसे हम एक बार इस तरह घुमा देंगे, नीचे आ गई है बीच वाली लेयर में। अभी आप इसको अपनी फिंगर की मदद से आप देख सकते हैं कि आप इसको इस तरह ऊपर लेके आएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से ऊपर लेके आ गया, दो पीस ऊपर आ गई। अभी दो पीस बची है, तो दो पीस को कैसे लेके आएंगे, तो सबसे पहले आपको एक पीस ढूंढना होगा, जैसे कि ये पीस है मिडल लेयर में ही है, तो अभी इसी को आपको ऊपर लेके आना है। इस तरह ऊपर लेके आएंगे तो वाइट तो ऊपर जा ही नहीं रहा है, तो इस तरह नहीं लेके जाएंगे हम, इस तरह लेके जाएंगे। और अभी अगर आपने नोटिस किया होगा, यहाँ पे पहले से एक पीस हमने सॉल्व किए हुए थे, ये बिगड़ जा रही है ये ऊपर जाने की वजह से। तो सबसे पहले आपको है ना ये जो ये जो स्पॉट है ना जिस पर ये पीस जाने वाली है, हम इस तरह मूव करेंगे तो ये यहाँ पे आएगी। तो आपको है ना ये दोनों पीस को सेव कर लेना है, ऊपर वाली लेयर है ना इसको घुमाना है, थोड़ा घुमाओ जिससे क्या है ना ये जगह खाली हो जाए। ये जगह खाली हो गई, अभी आप इसको आराम से ऊपर ले गए हो, ठीक है। अभी जो लास्ट पीस है तो लास्ट पीस देखते हैं।
थोड़ा सा एक और एक केस है वो आपको बताता हूँ, ठीक है। तो वाइट वाली पीस नीचे रहे या ऊपर रहे, आपको इसको लेके आना है सबसे पहले। एक बार लेयर को घुमा के बीच वाली लेयर में, बीच वाली लेयर में आ गई। अभी आपको क्या करना है, इसे ऊपर लेके आ जाना है। तो आप फिंगर का मदद ले सकते हैं, जैसे कि मैं बता रहा हूँ, ये फिंगर जाएगी ऐसा, तो आपको खुद पता चल जाएगा ये लेयर को आपको ऊपर लेके जाना है। तो ऊपर लेके आएंगे, ऊपर आ गई। लेकिन अगर आपने वापस से नोटिस किया होगा, यहाँ पे हमने पहले से सॉल्व किए थे एक पीस, तो इसे आपको पहले ऊपर वाली लेयर है ना, इसको घुमाना है, ये जगह जो खाली स्पॉट है ना, इसको लेके आ जाना है और उसके बाद इसको ऊपर लेके आओ, जिससे कि यार बाकी की पीसेस भी ख़राब ना होए और ये भी सॉल्व हो जाए। और आपका एक बार फ्लावर बन गया, आपका 90% काम ख़त्म हो जाता है, आपका क्रॉस बन चुका है, ठीक है। ये हो गया हमारा स्टेप कंप्लीट। अभी आपको क्या करना है, कोई भी एक पीस लो रैंडमली, जैसे कि मैं ये पीस लेता हूँ, ये है वाइट और रेड, इसके नीचे वाला कलर बहुत इंपॉर्टेंट है, रेड को देखना। और अभी रेड को रेड सेंटर पीस से आपको मैच करना है। ये ऊपर वाली लेयर दिख रही है, इसको आपको इस तरह घुमाना है और जब तक घुमाते जाओ जब तक कि मैच ना हो जाए। मैच हो गई और अभी आपको इसको फ्रंट वाली लेयर को दो बार घुमाना है, वन टू, जिससे कि ये ऊपर से नीचे आ जाएगी और अपनी सही जगह पे लग गई, ठीक है। तो अभी ये पीस की देखते हैं, तो ये पीस में आपको वाइट मिलेगा और ग्रीन मिल रहा है। तो ग्रीन को ग्रीन से सबसे पहले मैच करना है। ये वाली लेयर को मैं घुमाऊंगा, जब तक के घुमाते जाओगे जब तक कि मैच ना हो जाए। एक बार मैच हो गई, फिर आपको इसको दो बार घुमाना है इस तरह, सॉल्व। और बाकी की पीस भी सेम तरीके से करेंगे। ये है ब्लू और वाइट, तो ब्लू को ब्लू से मैच करेंगे, एक ही बार में मैच हो गया। तो ऐसा हो सकता है एक बार में मैच हो या ज़्यादा आपको घुमाना पड़े। तो एक बार ये मैच हो गया ना, उसके बाद आप इसको इस तरह दो बार घुमा दो, ख़त्म, ठीक है। लास्ट पीस है और लास्ट पीस आप देख सकते हैं पहले से ही मैच है, तो हमारा काम आसान हो गया। बस आपको दो बार इसे इस तरह घुमाना है और इससे आपका क्रॉस हो जाता है कंप्लीट, फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाता है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका 20% काम यहाँ पे ख़त्म हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप है फर्स्ट लेयर, जिससे कि आपकी पहली लेयर कंप्लीट हो जाएगी। तो पहली लेयर यार सबसे ज़्यादा ईजी है, सबसे ज़्यादा ईजी। यहाँ पे आपको कुछ मूव दिख जाएंगे और ये मूव क्या है आपको बताता हूँ, डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। ये मूव है आपकी मदद के लिए कि आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं और कभी अगर आप भूल जाते हैं इनकेस तो आप इसको देख के वापस से सीख सकते हैं। तो ये मूव के अंदर आर दिख रहा होगा आपको, आर का मतलब क्या होता है, ये लेयर, राइट लेयर, और यू का मतलब क्या होता है, अपर लेयर, ठीक है। तो ये एल्गोरिदम एक बार आपको करके बताता हूँ। तो ये क्या कह रहा है, राइट लेयर को ऊपर करो, राइट लेयर को ऊपर कर दिया। ये जो अपर वाली लेयर है ना, इसको आपको करना है लेफ्ट हैंड साइड, तो इसको मैंने कर दिया left hand side. Right layer को नीचे करो, राइट लेयर को नीचे कर दिए, और ये जो अपर लेयर है इसको राइट साइड मूव करो। चार मूव है, सिंपल से मूव है, ठीक है। तो अभी आपको बताता हूँ फर्स्ट लेयर किस तरह सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको तीन कलर वाली पीस ढूंढना है, क्योंकि यहाँ पे आपको तीन कलर वाली चार पीसेस लगाना है, जिससे कि आपकी पहली लेयर कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, क्रॉस को सबसे पहले नीचे रखो और इस तरह पकड़ो, येलो अब अपने आप ऊपर आ जाएगा। और अभी आपको तीन कलर वाली पीसेस दिख रही है यहाँ पे, इसमें ऐसी पीस ढूंढो जिसके अंदर वाइट कलर हो।
यहाँ पे आप देख सकते हैं वाइट कलर नहीं है, इसमें भी वाइट कलर नहीं है, इसमें वाइट कलर है, मतलब इसे हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, वाइट के अलावा दो कौन से कलर है ये देखना है। तो यहाँ पे आपको रेड मिलेगा और ब्लू मिलेगा, तो रेड और ब्लू वाली सेंटर पीस सबसे पहले ढूंढते हैं, ठीक है। तो ये रही ब्लू और ये रही रेड। तो अभी आपको ऊपर वाली लेयर को घुमाते रहना है जब तक कि वो जो पीस थी ना वाइट रेड और ब्लू वाली, ये इन दोनों सेंटर पीस के बीच में ना आ जाए। ये जो ऊपर वाली लेयर है ना, इसको घुमाना है ऐसा, ये आ जाएगी बीच में। एक बार ये बीच में आ गई, अब इसको सीधे हाथ से पकड़ना है इस तरह, राइट हैंड से पकड़ना, और जो मूव अभी आपको करके बताया था ना यही मूव करना है। आपको स्लोगन भी बताता हूँ जिससे जल्दी याद हो जाए। तो इसे मैं इस तरह याद किया था, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ठीक है, काफ़ी आसान सा लगता है। तो ये पीस नीचे तो आ गई है लेकिन सॉल्व नहीं हुई है, तो जब तक के करते जाओ जब तक कि ये सॉल्व हो ही ना जाए, ठीक है। एक बार, तीन बार या पाँच बार में ये सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो वापस से करते हैं, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, अभी भी सॉल्व नहीं हुई, यहाँ पे सॉल्व होना चाहिए, ठीक है। ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, सॉल्व हो गई। तो तीन बार में सॉल्व हो गई। ऐसा हो सकता है एक ही बार में सॉल्व हो जाए, तीन बार में सॉल्व हो जाए, पाँच बार में सॉल्व हो जाए, करते रहना है जब तक कि सॉल्व ना हो जाए, ठीक है। अभी एक और एक पीस ढूंढते हैं। तो ये पीस आप देख सकते हैं इसके अंदर है वाइट। तो वाइट के अलावा कौन से कलर है, ग्रीन और ऑरेंज। तो ग्रीन और ऑरेंज वाली आपको सबसे पहले सेंटर पीस ढूंढना है, जैसे कि ये रही ग्रीन और ऑरेंज। तो ऊपर वाले लेयर को हम घुमाते रह गए जब तक कि ये जो पीस है ना ग्रीन और ऑरेंज वाली, ये ग्रीन और ऑरेंज के सेंटर पीस के बीच में ना आ जाए। और आपको कुछ मैच वगैरह नहीं करना है, ठीक है। आपको बस इसके बीच में रख देना है, ये दोनों के बीच में मैच वगैरह कुछ नहीं होनी चाहिए। और इसे आपको सीधे हाथ से पकड़ना है, राइट हैंड से, और सेम चीज़ आपको वापस से करना है, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट। और जब तक कि करते जाओ जब तक कि सॉल्व ना हो जाए, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट। यार काफ़ी सेटिस्फाइंग सा लगता है। तो ये हो गई सॉल्व, पाँच बार में हुई या तीन बार में हुई, आपको करते जाना है जब तक कि ना हो जाए, ठीक है। तो अभी देखते हैं और कौन सी पीस है। इसमें वाइट नहीं है, इसमें भी वाइट नहीं है, इसमें वाइट है, तो इसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसमें कौन सा कलर है, ग्रीन और रेड। तो ग्रीन और रेड देखते हैं, यहाँ पे है ग्रीन और रेड, तो ये पीस को ग्रीन और रेड के बीच में रख देंगे इस तरह। और अभी आपको इसको पकड़ना है राइट हैंड से और सेम चीज़ करना है, ठीक है। ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ठीक है। तो इससे आपका, जैसे कि आप देख सकते हैं, पूरी की पूरी लेयर हमारी सॉल्व हो चुकी है, खाली एक केस बचा है तो वो आपको बताता हूँ। तो ऐसा कभी-कभी हो सकता है कि आपको ऊपर कोई भी पीस ना मिले, इसमें भी वाइट नहीं है, इसमें भी वाइट नहीं है, इसमें भी वाइट नहीं है और इसमें भी वाइट नहीं है। तो वाइट गया कहाँ पे, वाइट है नीचे ही, आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा सॉल्व नहीं हुई है हमारी पूरी लेयर, यहाँ पे अटकी हुई पीस है। तो इसे सबसे पहले ऊपर निकालो, उसके बाद नॉर्मल जैसा हम सॉल्व करते हैं ना वैसे सॉल्व करेंगे। तो ऊपर कैसे निकालेंगे, सबसे ये जो पीस है ना, जो अटकी हुई पीस है, इसको सीधे हाथ में पकड़ लो इस तरह और सेम एल्गोरिदम कर लो, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर आ गई, ऊपर आ गई, तो आपको पता ही है किस तरह सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे इसकी सेकंड कलर देखेंगे, ब्लू और ऑरेंज, और यार देख सकते हैं ये ब्लू और ऑरेंज के बीच में ही है, तो हमारा काम ही आसान हो गया। तो सेम एल्गोरिदम वापस करेंगे, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, और फाइनली यार हमारी फर्स्ट लेयर हो जाती है कंप्लीट। काफ़ी आसान सा है, आप एक ही बार में इसको कर लोगे गारंटी के साथ में, ठीक है, क्योंकि एक ही चार मूव आपको करने हैं बार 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 बार, और आपकी पहली लेयर ही सॉल्व हो जाती है। तो अभी बात करते हैं सेकेंड लेयर की। सेकेंड लेयर को किस तरह सॉल्व करते हैं, वो भी काफ़ी सिंपल है। जिस तरह आपने फर्स्ट लेयर को सॉल्व किए थे ना, सेम तरीके से सेकेंड लेयर भी सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको पहला वाला जो फॉर्मूला दिख रहा है ये तो सेम है जो कि आपने फर्स्ट लेयर के लिए यूज़ किए थे। राइट लेयर को ऊपर करो, अपर वाली लेयर को लेफ्ट करो, राइट लेयर को डाउन करो और अपर वाली लेयर को राइट करो। सेम एल्गोरिदम है, ये तो आपको आता ही है, ठीक है। जो दूसरा वाला दिख रहा है इसके अंदर आपको एक एल दिख रहा होगा। एल का मतलब होता है लेफ्ट लेयर, मतलब जो चीज़ आपने राइट हैंड से किए थे ना, सेम चीज़ आपको लेफ्ट हैंड से करना है। तो ये एल्गोरिदम क्या कहता है एक बार देख लेते हैं। तो लेफ्ट लेयर को ऊपर करो, कर दिए। उसके बाद जो ऊपर वाली लेयर है ना, इसको करना है राइट साइड में। लेफ्ट लेयर को नीचे करो, लेफ्ट लेयर को नीचे कर दिए, और जो ऊपर वाली लेयर है इसको लेफ्ट साइड में कर दो। सिंपल सा, जो आपने राइट से किए थे सेम चीज़ है लेफ्ट से, ठीक है। तो ये दो चीज़ है, ये दो एल्गोरिदम से, ये दो फॉर्मूले से आपकी जो सेकंड लेयर है कंप्लीट हो जाएगी पूरी तरीके से। तो सबसे पहले देखते हैं कि आपको क्या चाहिए सेकेंड लेयर सॉल्व करने के लिए। तो सेकेंड लेयर सॉल्व करने के लिए आपको चाहिए दो कलर वाली पीसेस। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दो कलर वाली पीसेस सॉल्व करना है, जिससे कि आपकी सेकंड लेयर कंप्लीट हो जाएगी। तो ये पीसेस आपको मिलेगी कहाँ पे? तो ये पीस मिलेगी आपको ऊपर वाली लेयर में। और यहाँ पे आपको दो कलर वाली पीसेस दिख रही है, इसमें ऐसी पीस ढूंढना है जिसके अंदर येलो ना हो। येलो क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि येलो कलर तो यार टॉप का कलर है येलो, और हम सॉल्व कर रहे हैं बीच की लेयर, तो यहाँ पे तो येलो का काम बिल्कुल भी नहीं है, तो इसलिए हम येलो को इग्नोर करेंगे, ठीक है। येलो को इग्नोर करना। तो ऐसी पीस ढूंढना जिसमें येलो ना हो, जैसे कि ये पीस देख सकते हैं दो कलर वाली, इसमें येलो है तो इसे हम हटा देंगे। इसमें भी येलो है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है। इसमें भी येलो है, मतलब इसे भी हम नहीं सॉल्व करेंगे अभी। इसके अंदर येलो नहीं है, इसके अंदर है ऑरेंज और ब्लू, तो मतलब इसे हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको नीचे वाला कलर देखना है, नीचे कौन सा कलर है? ब्लू कलर है। तो आपको ये वाली लेयर को घुमाना है और ब्लू को ब्लू से मैच करना है। ब्लू ब्लू से मैच हो गया। अभी ये जो पीस है ना, इसके ऊपर वाला कलर देखो ऑरेंज, ऑरेंज कहाँ पे है? ये साइड में तो ऑरेंज है ही नहीं, ये साइड में ऑरेंज है, मतलब ये जाने वाला है लेफ्ट साइड में। इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पीस अच्छी तरीके से बैठ चुकी है, दोनों भी कलर मैच हो चुके हैं, मतलब ये पीस जाने वाली है यहाँ पे लेफ्ट साइड में। और यहाँ पे आपको खाली दो ही केसेस मिलेंगे, दोनों भी आपको अच्छे से बताता हूँ, ठीक है। तो ये जाने वाली है लेफ्ट में, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको अपोजिट डायरेक्शन में फेंक देना है, मतलब ये लेफ्ट में जाने वाली है तो ये वाली लेयर को हम राइट साइड कर देंगे, उल्टा कर देंगे। और अभी आपको, क्योंकि ये लेफ्ट हैंड का केस है, इसके लिए आपको सबसे पहले लेफ्ट हैंड वाला एल्गोरिदम लगाना है, जो कि एल वाला एल्गोरिदम है, ठीक है। तो वो लगा लेते हैं, ऊपर राइट नीचे लेफ्ट। लेफ्ट वाला लगा दिए, अभी आपको राइट वाला भी लगाना है, ठीक है। पहले लेफ्ट लगाएंगे फिर राइट लगाएंगे। तो ये जो लेयर है ना जिसको आपने लेफ्ट हैंड से उल्टे हाथ से पकड़े थे, इसको आपको पकड़ लेना है सीधे हाथ से, मतलब राइट हैंड से। और जो आपने फर्स्ट लेयर के लिए यूज़ किए थे एल्गोरिदम सेम करना है, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, सॉल्व हो गया, ठीक है। तो अभी आपको बताता हूँ राइट वाला केस। अभी ये वाली पीस में आप देख सकते हैं इसमें येलो नहीं है, मतलब इसे हम सॉल्व करने वाले हैं। तो इसका पहले सामने वाला कलर देखेंगे, ये है ब्लू। तो फ्रंट वाली जो ऊपर वाली लेयर है तो इसे आपको घुमाना है जब तक ये ब्लू ब्लू से मैच ना हो जाए। ब्लू ब्लू से मैच हो चुकी है। अभी इसके ऊपर वाला कलर देखो रेड, तो रेड कौन से साइड है, ये साइड में तो रेड है ही नहीं, ये साइड में रेड है, मतलब ये पीस जाने वाली है यहाँ पे, इस तरह मैच होने वाली है। तो ये जाने वाली है राइट साइड में, मतलब ये है हमारा सेकंड केस। लेफ्ट वाला केस आपको बता दिया हूँ, अभी चलते हैं राइट वाले केस पे। तो ये जाने वाली है राइट साइड में, तो इसे हम उल्टा फेंकेंगे, मतलब अपोजिट डायरेक्शन में, लेफ्ट साइड में इस तरह। और अभी क्योंकि ये राइट वाला केस है, इसके लिए हम पहले राइट वाला एल्गोरिदम लगाएंगे, जो कि आर वाला एल्गोरिदम है, जो आपने फर्स्ट लेयर में यूज़ किए थे। ऊपर लेफ्ट नीचे राइट। अभी आपको सेकंड एल्गोरिदम लगाना है जो कि है लेफ्ट हैंड वाला। तो जो आपने सीधे हाथ से पकड़े थे ना ये लेयर को, इसको आपको पकड़ना है उल्टे हाथ से। और अभी उल्टे हाथ वाला एल्गोरिदम लगाना है जो कि है एल वाला, ऊपर राइट नीचे लेफ्ट, ठीक है। तो दोनों भी केसेस बताए और दोनों भी केसेस को याद किस तरह करना है। तो पहला वाला मूव तो सेम है, अगर जाने वाली होगी पीस लेफ्ट साइड में तो आपको इसे फेंक देना है राइट साइड में, और अगर ये जाने वाली होगी ये साइड में राइट साइड में तो इसे उल्टा फेंकना है लेफ्ट साइड में। और लेफ्ट वाला केस होगा तो सबसे पहले एल वाला एल्गोरिदम लगाना है, उसके बाद आर वाला एल्गोरिदम लगाना है, मतलब राइट वाला। और अगर जाने वाली होगी राइट में तो राइट वाला एल्गोरिदम पहले लगाना है, उसके बाद लेफ्ट वाला एल्गोरिदम लगाना है, ठीक है। तो ये काफ़ी सिंपल सा है, आप एक दो बार देखेंगे तो आपका सॉल्व हो जाएगा। अभी चलते हैं बाकी की पीसेस पे। तो एक और एक केस है, तो ऐसा कभी-कभी हो सकता है क्या ऊपर आपको कोई भी ऐसी पीस ना मिले जिसमें येलो ना हो, सारी पीसेस में येलो हो, जैसे कि आप देख सकते हैं येलो येलो येलो, मतलब कोई पीस ऐसी है ही नहीं जिसके अंदर येलो ना हो। और हमारी सेकंड लेयर सॉल्व नहीं हुई अभी तक के, आप देख सकते हैं दोनों भी सॉल्व नहीं हुई है। तो क्या करना है आपको, जो पीसेस आपको ऊपर नहीं मिलेगी इसका मतलब है वो पीस नीचे अटकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे अटकी हुई है। तो सबसे पहले इसको आपको ऊपर लाना है, ऊपर लाने के बाद आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ऊपर किस तरह लाएंगे, कोई भी रैंडम से यार, कोई भी रैंडम से एक पीस चुन लो, जैसे कि मैं ये पीस चुनता हूँ तो ये पीस को आपको यहाँ पे लगा देना है, जिससे ऑटोमेटिकली ये ऊपर आ जाएगी। तो इसे यहाँ पे लगाने के लिए आप सेम चीज़ करेंगे, राइट हैंड वाला है तो ये जाने वाला है राइट साइड में, तो इसे हम अपोजिट फेंकेंगे लेफ्ट साइड में इस तरह। और अभी ये है राइट वाला केस, ठीक है। तो हम राइट वाला एल्गोरिदम पहले यूज़ करेंगे, राइट लेयर को ऊपर कर दिए, अपर लेयर को लेफ्ट में, राइट लेयर को नीचे और अपर लेयर को राइट साइड में। राइट वाला हो गया एक बार, तो अभी दूसरा भी लगाना है क्योंकि ये वाली सेकंड लेयर में आपको दोनों भी एल्गोरिदम का यूज़ करना है एक के बाद एक। तो अभी एल वाला एल्गोरिदम लगाना है। तो सबसे पहले आपने जो राइट हैंड से पकड़े थे इसे आपको लेफ्ट हैंड से पकड़ना है और फिर ऊपर राइट नीचे लेफ्ट, ठीक है। तो ये पीस आ गई है नीचे और जो पीस नीचे थी वो आ चुकी है ऊपर। तो अभी इसे हमें इसे नॉर्मली सॉल्व करना है, जैसे कि हम सॉल्व करते हैं। तो पहले इसका जो नीचे वाला कलर है ना ऑरेंज, ऑरेंज को ऑरेंज से मैच किए, ये जाने वाली है लेफ़्ट में, तो इसे हम उल्टा फेंकेंगे राइट साइड में। और पहले ये जाने वाली है लेफ़्ट साइड में, तो लेफ़्ट वाला केस हो गया ये। तो लेफ़्ट वाला एल्गोरिदम लगाएँगे एल वाला, ऊपर राइट नीचे लेफ़्ट। और अभी सेकेंड एल्गोरिदम लगाना है, तो जो हमने लेफ़्ट से पकड़े थे हैंड उसको आपको राइट हैंड से पकड़ना है और सेम चीज़ करना है, ऊपर लेफ़्ट नीचे राइट, ठीक है। और एक बार आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आप इसको जल्दी जल्दी कर सकते हो। जैसे कि ये पीस है, इसे मैं सॉल्व करके बताता हूँ। तो इसे मैं कितना जल्दी सॉल्व कर दिया आप देख भी नहीं पाए होगे। तो इतनी स्पीड से आप भी सॉल्व कर सकोगे, एक मिनट के अंदर सॉल्व कर दोगे थोड़ी प्रैक्टिस के बाद, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी हो जाती है सेकेंड लेयर कंप्लीट। सारे ही केसेस आपको बता दिया हूँ, एक बार आप रिवॉच कर लेना अगर आप कुछ मिस कर चुके हैं तो। एक दो बार देखने के बाद आपकी सेकेंड लेयर हो जाएगी कंप्लीट। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी सेकेंड लेयर भी कंप्लीट हो जाती है, जिससे कि सेवेंटी परसेंट Cube आपका सॉल्व हो चुका है। तो अभी चलते हैं थर्ड लेयर पे, यानी लास्ट लेयर, जिससे कि आपका पूरा का पूरा Rubik's Cube solve हो जाएगा। तो इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले एक येलो क्रॉस बनाना है, जो कि हमने बनाए थे वाइट साइड में। आप देख सकते हैं दोनों भी सेम है, तो सेम क्रॉस बनाना है। और ये क्रॉस बनाना भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो यहाँ पे एक एल्गोरिदम है, एक फॉर्मूला है जो कि सेम है फर्स्ट लेयर की तरह। जो आपको चार मूव बताया था ना मैंने, वही चार मूव आपको वापस से यूज़ करना है। तो यहाँ पे आपको एफ दिख रहा होगा, तो एफ का मतलब होता है फ्रंट लेयर। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फ्रंट लेयर को इस तरह घुमाना है क्लॉकवाइज, और उसके बाद जो राइट वाला एल्गोरिदम था ना, जो फर्स्ट लेयर में यूज़ किए थे, वो करना है, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट। एक बार ये हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, जो फ्रंट लेयर है ना इसको वापस से उल्टा कर देना है एंटी क्लॉकवाइज, बस ख़त्म। तो खाली दो ही मूव एक्स्ट्रा है। पहले आपको फ्रंट लेयर को इस तरह घुमाना है, फिर वो जो एल्गोरिदम अपना है वो लगाना है, फिर फ्रंट लेयर को सही कर देना है, ठीक है। तो यही छोटा सा एल्गोरिदम है, खाली फ्रंट लेयर को आपको इस तरह घुमाना है, फिर इस तरह आपको वापस से कर देना है, ठीक है। दो ही मूव है एक्स्ट्रा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रॉस बनाने के लिए एक डॉट मिल सकता है। डॉट का मतलब क्या होगा, यहाँ पे आपको कोई भी आपको येलो कलर की पीस कनेक्टेड नहीं मिलेगी, खाली एक सेंटर पीस है। तो कोई भी साइड से, डजेंट मैटर, कहीं से भी कर सकते हैं। आपको सेम चीज़ करना है जो अभी आपको बताया था, फ्रंट लेयर को घुमाओ क्लॉकवाइज, फिर जो राइट वाला केस है हमारा, राइट लेयर को ऊपर करो, ऊपर वाली लेयर को लेफ्ट साइड, राइट लेयर को नीचे, और ऊपर वाली लेयर को राइट साइड में। ये हो गया। अभी जो फ्रंट लेयर हमने घुमाए थे ना, इसको रिवर्स कर दो, ख़त्म। और इससे क्या हो जाएगा, जो आपका डॉट है ये आप एक एल बन जाएगा। और अगर आपको एक एल मिलता है, छोटा वाला एल अगर आपको मिल रहा है, तो भी आपको सेम चीज़ करना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो एल होगा ना, इसको आपको रखना है सामने और राइट साइड में, फ्रंट और राइट साइड में, फ्रंट और लेफ्ट साइड में मत रख देना, फ्रंट और राइट साइड में रखना है, ठीक है, इस तरह। और सेम एल्गोरिदम लगाना है, सेम फॉर्मूला लगाना है। सबसे पहले आपको फ्रंट लेयर को इस तरह घुमाना है क्लॉकवाइज एक ही बार, उसके बाद राइट हैंड वाला एल्गोरिदम लगाना है, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, फिर ये जो लेयर थी इसको सही कर देना है। इससे आपको मिल जाएगा एक हॉरिजॉन्टल लाइन। तो ये एक लाइन है, इसको हॉरिजॉन्टल भी रख सकते हैं, वर्टिकल भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप वर्टिकल रखेंगे ना ये वापस से एक डॉट बन जाएगा। तो आपको इसको रखना है इस तरह, हॉरिजॉन्टल रखना है, ठीक है। हॉरिजॉन्टल रखने के बाद आपको ये जो लेयर दिख रही है इसको एक बार घुमाएंगे, सेम चीज़ है फ्रंट लेयर को, फिर राइट हैंड वाला एल्गोरिदम लगाएंगे, उसके बाद फ्रंट लेयर को वापस से सही कर देंगे। इससे आपका बन जाएगा एक क्रॉस। तो यही चार केसेस मिल सकते हैं, डॉट मिल सकता है, या एक एल मिल सकता है, या एक लाइन मिल सकती है, या आपको डायरेक्टली प्लस पहले से मिला हुआ मिल सकता है, जो कि यार काफ़ी आसान सी चीज़ है। तो ऐसा हो सकता है कि आपको डायरेक्टली प्लस मिला बना हुआ मिले फर्स्ट सेकेंड लेयर सॉल्व करने के बाद। तो प्लस तो आपको मिल चुका है, तो अभी प्लस परफेक्ट नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये नीचे से कनेक्टेड नहीं है। यहाँ का जो प्लस है हमारा, ये आप देख सकते हैं कैसा नीचे से भी कनेक्टेड है सारे कलर्स। तो परफेक्ट क्रॉस बनाना है हमें, तो परफेक्ट क्रॉस किस तरह बना सकते हैं, तो यहाँ पे आपको दो केसेस मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा सिंपल चीज़ है, ठीक है। ये एल्गोरिदम आपको बताता हूँ, यहाँ पे आपको मिल जाएगा एल्गोरिदम। इसके अंदर क्या आपको करना है, सबसे पहले राइट लेयर को पकड़ो, उसके बाद राइट लेयर को ऊपर करना है, ये जो पैर दिख रहा है इस पर फोकस करना है, इस पर ध्यान देना। तो सबसे पहले हम राइट लेयर को एक बार ऊपर करेंगे, फिर ये जो ये जो पैर है ना इसको आपको बाहर फेंक देना है, ठीक है। और ये वाली जो लेयर है ना इसको नीचे लेके आ जाना वापस से, ये पैर पे ध्यान रखना। अभी ये पैर को आपको है ना वापस से पीछे फेंक देना है, ठीक है, दूर लेके चले जाना है। उसके बाद आपको ये वाली लेयर को वापस से ऊपर लेके आना है, राइट वाली लेयर को, और ये जो पैर हमने पीछे फेंके थे ना इसको वापस से नीचे लेके आ जाना है, साथ में इसको मैच कर देना है। उसके बाद इसको वापस से नीचे लेके आ जाओ। खाली सिंपल सा एल्गोरिदम है, खाली ये पैर पे फोकस रखना। पहले आपको क्या करना है, डोर को ओपन करना है, ये पैर को बाहर फेंक देना है, फिर डोर को बंद कर देना है, फिर ये पैर को है ना घर के सामने भी खड़े रहने नहीं देना है, इसको घर से भी दूर फेंक देना है, पीछे फेंक देंगे एकदम। और उसके बाद आपको डोर ओपन करना है, और डोर ओपन करने के बाद यार ये भाग के वापस से घर के अंदर आ जाएगा, तो आपको डोर क्लोज कर देना है। सिंपल सा है, आप इसको कोई भी लॉजिक से याद कर सकते हैं, मैंने आपको बता दिया एक छोटा सा फ़नी सा लॉजिक। तो अभी देखते हैं ये एल्गोरिथम आपको किस तरह यूज़ करना है जिससे कि ये जो पीसेस है ना ये अपने आप कनेक्ट हो जाए चारों तरफ से। तो यहाँ पे आपको दो केसेस मिलेंगे, तो दोनों केसेस आपको बताता हूँ वन बाय वन।
तो अभी आपको क्या करना है, ये जो ऊपर वाली लेयर है ना इसको मूव करना है और जब तक क्या है ना दो पीसेस कोई मैच ना हो जाए मूव करते जाना है। तो पहले ब्लू वाली को मैच करके देखते हैं, ब्लू मैच कर लिया मैंने और साथ ही साथ ग्रीन भी मैच हो गई, मतलब दो पीस मैच हो चुकी है। कुछ भी करना है लेकिन दो पीस मैच आपको करना ही है, ठीक है। दो पीस मैच हो ही जाएगी, एक दो बार घुमाओ, तीन चार बार घुमाओ, हो जाएगी, टेंशन मत लेना। तो यहाँ पे हमारी दो पीसेस मैच हो चुकी है। अभी ये दो पीस ना अपोजिट डायरेक्शन में मैच हुई है, एक यहाँ पे है और इसका एक उल्टा पीछे मैच हुई है। तो जब आपको ऐसी पीसेस मैच मिलती है ना तो आपको क्या करना है, एक को आपको रखना है फ्रंट में और एक को रखना है बैक में। और जो अभी मैंने आपको बताया था ना एल्गोरिदम, सेम एल्गोरिदम करना है। तो ये वाली लेयर को हम ऊपर करेंगे, राइट लेयर को, फिर ये ये पैर को हम बाहर फेंक देंगे, ये वाली लेयर को हम रिवर्स कर देंगे और फिर ये जो पैर है ना इसको पीछे हम फेंकेंगे। उसके बाद ये लेयर को वापस से ऊपर करेंगे, राइट लेयर को, और ये पैर को पीछे वापस से रिवर्स कर देंगे जिससे कि ये मैच हो जाएगा। फिर ये लेयर को डाउन कर दो। इससे क्या होगा कि जो आपकी अपोजिट वाली पीसेस मैच थी ना वो कन्वर्ट हो जाएगी एक एडजेसेंट, मतलब बाजू बाजू में मैच हो जाएगी। तो मैच करके देखते हैं, तो ये ग्रीन है तो ग्रीन को मैच करते हैं। तो ग्रीन मैच कर लिया, अभी देखते हैं कोई और पीस मैच हुई है क्या, नहीं हुई है। तो अभी ऑरेंज देखते हैं, ऑरेंज को मैच करके देखते हैं। ऑरेंज मैच करने के बाद भी कोई हुई है क्या, कोई भी नहीं हुई है। तो अभी रेड को देखते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दो पीसेस मैच हो चुकी है। तो आपको जब तक करते जाना है जब तक ये दो पीसेस मैच ना हो जाए, और टेंशन लेने की बिल्कुल भी बात नहीं है, दो पीसेस मैच हो जाएगी, थोड़ा कोशिश आपको करना पड़ेगा एक दो बार, ठीक है। तो दो पीसेस मैच हो चुकी है और दो पीसेस अभी बाजू बाजू में मैच हुई है एडजेसेंट वे में। पहले मैच हुई थी अपोजिट डायरेक्शन में, और आपको क्या करना है मैंने आपको सिखा दिया। वो करने के बाद आपको ऐसा एडजेसेंट में बाजू बाजू में मैच मिलेगी पीसेस। और एक बार ऐसी मिल चुकी है एडजेसेंट में तो आपको एक को रखना है पीछे और एक को रखना है राइट साइड में, ठीक है। एक पीछे रखना है, एक को राइट साइड में रखना है और सेम एल्गोरिदम लगाना है, सेम फॉर्मूला लगाना है। तो आपको क्या करना है, राइट लेयर को ऊपर करना है, ये जो पैर दिख रहा है इसको पहले हम साइड में लेके आ जाएंगे, राइट लेयर को नीचे ले लेंगे, फिर ये जो पैर है इसको हम पीछे के साइड रखेंगे, फिर राइट लेयर को ऊपर करेंगे और ये पैर को रिवर्स कर देंगे जिससे कि ये मैच हो जाएगा। फिर आप इसको नीचे कर देना, ठीक है। इससे क्या होगा, सारी के सारे कलर्स आपके हो जाएंगे मैच, सारे कलर्स हो चुके हैं मैच। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका 90% काम फिनिश हो चुका है, खाली 10% काम बचा है। तो यहाँ पे आपको चार पीसेस दिख रही है, तीन कलर वाली, यही सॉल्व करना है जिससे कि आपका पूरा का पूरा Rubik's cube solve हो जाएगा। तो इसे किस तरह सॉल्व करना है, काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, तो फटाफट से आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले ऐसी पीस ढूंढना है जो कि अपनी सही जगह पे हो, जैसे कि ये पीस देख सकते हैं, इसके अंदर है येलो, ग्रीन और रेड, और ये येलो, ग्रीन और ऑरेंज के बीच में, मतलब ये अपनी सही जगह पर नहीं है। इसे देखते हैं, इसके अंदर है ब्लू और यहाँ पे ब्लू नहीं है, मतलब ये अपनी सही जगह पे नहीं है। इसे देखते हैं तो इसमें ऑरेंज और ग्रीन है और यहाँ पे तो कोई ऑरेंज और ग्रीन है ही नहीं, मतलब ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है।
इसे देखते हैं तो ये है ऑरेंज, येलो और ब्लू, और ये भी है ऑरेंज, येलो और ब्लू के, मतलब ये अपनी सही जगह पे सॉल्व नहीं होना चाहिए, सॉल्व हो भी सकती है लेकिन हमें सॉल्व नहीं चाहिए, ठीक है। खाली ये अपनी सही जगह पे हो, बस इतना ही चाहिए। तो एक पीस अपनी सही जगह पे, तो यहाँ पे आपको तीन केसेस मिल सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि कोई भी पीस अपनी सही जगह पे नहीं हो, तो डरने की कोई बात नहीं है। तो वो भी कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो भी आपको बताता हूँ। तो इसको मैंने कन्वर्ट कर दिया हूँ दूसरे वाले केस में, जहाँ पे आपको कोई भी पीस अपनी सही जगह पे नहीं मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है, ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है, ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है और ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है। तो जब ऐसा होता है तो डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अभी आपको बताने वाला हूँ क्या करना है आपको। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक एल्गोरिदम दिख रहा होगा बड़ा सा, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है, ठीक है। लॉजिकली बताता हूँ, काफ़ी आसान सा है। तो सबसे पहले आपको राइट वाली लेयर को ऊपर करना है, ये जो पैर दिख रहा है ये पैर को आपको पीछे फेंक देना है, सिंपल। फिर आपको सेम करना है लेफ्ट लेयर के साथ, लेफ्ट लेयर को ऊपर करना है, ये जो पैर है ना इसको नीचे फेंक देना है। तो ये पीछे फेंकने के बाद आप देख सकते हैं ये पहले से सॉल्व हो चुका है, तो इसे आप नीचे कर दो। फिर ये जो पीछे पैर है ना इसको आपको आगे लेके आ जाना है और इसको भी नीचे कर देना है। एक और एक बार बता देता हूँ। तो सबसे पहले राइट लेयर को ऊपर करो, ये जो पैर है ना इसको पीछे फेंक दो। उसके बाद लेफ्ट लेयर को ऊपर करो, लेफ्ट लेयर के पैर को पीछे फेंक दो। राइट लेयर सॉल्व हो चुकी है तो इसे नीचे कर दो। फिर ये पैर है ना जो पीछे है इसको आगे लेके आ जाओ, जिससे कि ये भी सॉल्व हो जाएगा। फिर इसे नीचे कर दो, सिंपल, इतना सही एल्गोरिदम है, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं कोई भी पीस अपनी सही जगह पे नहीं है, तो आपको रैंडमली कोई भी जगह से आपको क्या करना है, ये एल्गोरिदम यूज़ करना है, जो कि है राइट लेयर को ऊपर करो, इसे फिर पीछे फेंक दो, लेफ्ट लेयर को ऊपर करो, इसे भी पीछे फेंक दो, राइट लेयर को नीचे कर दो। फिर ये जो पैर है ना इसको आगे लेके आ जाओ, ये भी सॉल्व हो जाएगा, तो इसे भी नीचे कर दो। इससे क्या होगा, कोई भी एक पीस अपनी सही जगह पे आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अपनी सही जगह पे नहीं है, इसके अंदर ब्लू है और इसमें ऑरेंज है और ऑरेंज यहाँ पे नहीं है, मतलब ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है, ये भी अपनी सही जगह पे नहीं है, ये अपनी सही जगह पे आ चुकी है। तो ये एल्गोरिदम करने से क्या होगा, कोई एक पीस अपनी सही जगह पे आ जाएगी। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक बार ये एल्गोरिदम यूज़ करने के बाद, ये फॉर्मूला यूज़ करने के बाद कोई भी पीस अपनी सही जगह पे नहीं आएगी, तो डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, एक और एक बार यूज़ करो। तो कभी-कभी ऐसा हो सकता है एक बार यूज़ करना पड़े, कभी-कभी दो बार भी यूज़ करना पड़ सकता है। हमारे केस में क्या हुआ, एक बार यूज़ करने से एक पीस अपनी सही जगह पे आ चुकी है, जो कि है ग्रीन, ऑरेंज और येलो। तो ग्रीन, ऑरेंज और येलो अपनी सही जगह पे आ चुकी है। तो आपको क्या करना है, इसे लेफ्ट हैंड पे रखना है, ठीक है, लेफ्ट साइड में रखना है इस तरह, और सेम एल्गोरिदम अप्लाई करना है, जो कि है राइट लेयर को ऊपर कर दिया, इसको पीछे फेंका, फिर लेफ्ट लेयर को ऊपर किया, इसको भी पीछे फेंक दिया, ये सॉल्व हो चुकी है तो इसको नीचे कर दिया, और इसको आगे लेके आया जिससे कि ये भी सॉल्व हो गई है तो इसको नीचे कर दिया। इससे क्या होगा, सारी पीसेस अपनी सही जगह पे आ जाएगी। लेकिन जैसे कि आप देख सकते हैं कोई भी पीस अपनी सही जगह पे नहीं आई है इसके अलावा, तो मतलब वापस से हमें एक और एक बार इसे अप्लाई करना होगा।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं सेकेंड बार अप्लाई करने से ये काम कर जाएगा, सारी पीसेस अपनी सही जगह पे आ जाएगी। तो अभी सारी पीसेस अपनी सही जगह पे आ चुकी है। तो क्या करना है आपको, जो ये वाला क्रॉस है ना हमारा, इसको नीचे रख देना है इस तरह, ठीक है। क्रॉस नीचे आ जाएगा, ये जो वाइट वाला फेस है ये ऊपर आ जाएगा। और अभी आपको सीधे वाले हाथ में ऐसी पीस पकड़ना है जो कि सॉल्व नहीं हुई है। ऐसा हो सकता है कि आपको दो पीसेस सॉल्व मिले या एक पीस सॉल्व मिले तो और आसानी हो जाएगी आपके लिए। हमारे केस में तो कोई भी पीस सॉल्व नहीं है, ठीक है। तो इसे हम नीचे रखेंगे और राइट वाले हैंड पे आपको ऐसी पीस पकड़ना है जो कि सॉल्व नहीं है, ठीक है। तो ये पीस सॉल्व नहीं है तो इसको मैंने पकड़ लिया हूँ। अभी जो फर्स्ट लेयर के टाइम पे हमने यूज़ किए थे ना राइट वाला एल्गोरिदम जो कि है, राइट लेयर को ऊपर कर दिया और ये वाली जो लेयर है इसको हमने कर दिया लेफ्ट साइड में, राइट लेयर को नीचे कर दिए और ये वाली लेयर को राइट साइड में कर दिए, ठीक है। ये एल्गोरिदम करते जाना है जब तक कि ये वाली जो पीस है ना यहाँ पे सॉल्व ना हो जाए। ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, जब तक ये करते जाओ जब तक ये सॉल्व ना हो जाए, ये सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। ये सॉल्व हो गई है, अभी डरने की बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे पूरा का पूरा ख़राब हो चुका है, आपका पूरा का पूरा rubik's cube ख़राब हो गया है, लेकिन एंड में पूरा rubik's cube अपने आप सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार ये सॉल्व हो गई तो अभी आपको क्या करना है, नीचे वाली लेयर को, ठीक है, नीचे वाली लेयर को घुमाना है जब तक कि ऐसी पीस ना आ जाए जो कि मतलब बिगड़ी हुई है, ठीक है, जो सॉल्व नहीं हुई है। तो ये सॉल्व नहीं हुई है तो इसे हम सॉल्व करेंगे और सेम एल्गोरिदम यूज़ करना है, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, जब तक कि ये सॉल्व ना हो जाए। ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, सॉल्व हो गई है। अभी आपको वापस से इसे मूव करना है नीचे वाली लेयर को और ऐसी पीस से एक्सचेंज करना है जो कि ख़राब है, जो कि सॉल्व नहीं है, ठीक है। सेम एल्गोरिदम, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ये भी सॉल्व हो गई। तो इसे हम एक्सचेंज करेंगे ऐसी पीस से जो कि सॉल्व नहीं है। वापस से हम करेंगे ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, और इससे आपका पूरा का पूरा rubik's cube solve हो जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपका पूरा का पूरा rubik's cube हो चुका है सॉल्व। तो आपका पूरा का पूरा rubik's cube हो जाता है सॉल्व। और अगर कोई कंफ्यूजन या कोई डिफिकल्टी आई होगी तो वो वाला पार्ट आप रिवाइंड करके देखो, एक से दो बार देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। और इसी के साथ यार ये वीडियो हो जाती है कंप्लीट। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.